हेलो दोस्तों, आज का ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे बहुत से कमेंट्स आ चुके हैं इसके रिगार्डिंग, और प्लीज अगर हो सके तो इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करना ताकि सभी क्रिएटर्स जो सभी यूट्यूबर्स हैं उनका बेनिफिट हो सके। और ये वीडियो अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो प्लीज प्लीज जरूर देखिए, क्योंकि ये टॉपिक हो सकता है कि आपको ना पता हो, लेकिन आज का ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो मेन टॉपिक आज का है वो है कि YouTube को बहुत सी कंपनीज, कह लो कि मेजर कंपनीज जैसे कि ऑडी, टोयोटा, ये सभी बायकॉट कर रही हैं। बायकॉट का मतलब कि जो कंपनीज हैं, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज, वो YouTube के ऊपर अपनी एडवर्टाइजमेंट्स नहीं देना चाहते। और आप सोच सकते हैं कि आप YouTube के ऊपर काम कर रहे हैं और आपकी वीडियो के ऊपर एड्स नहीं आएंगे, और एड्स नहीं आएंगे तो आप काम ही क्यों करेंगे। कितने लोगों का प्रॉफिट खत्म हो जाएगा, कितने लोगों का जितना कमा रहे हैं YouTube से बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। ये सब कुछ क्या है और कैसे है, ये सब कुछ आपको मैं बताता हूं। सबसे पहले आप स्क्रीन के ऊपर देखिए कि डब्ल्यूपीपी एक, डब्ल्यूपीपी एक कंपनी है, पब्लिक, अ, लिमिटेड कंपनी है। ये सबसे बड़ी दुनिया की कंपनी है जो कि एडवर्टाइजमेंट्स देती है। ये कंपनी गूगल को और Facebook तक को एडवर्टाइजमेंट्स देती है। और इस कंपनी के जो सीईओ हैं उन्होंने कहा है कि गूगल यानी कि YouTube और Facebook अपनी वीडियोस जो हैं उनके ऊपर ध्यान दें, जो उनके फालतू की वीडियोस हैं उनके ऊपर एड्स देना बंद करें, नहीं तो धीरे-धीरे सारी कंपनीज इनको बायकॉट कर देंगी। और कंपनी देखिए कितने चैनल्स, दी हिंदू, चाहे आप सी एन बी सी, और कितने चैनल्स हैं जिनके ऊपर आप ले लीजिए कि ये, अ, न्यूज आ रही है कि कितनी कंपनीज ने इसको, अ, YouTube को बायकॉट कर दिया है, वो एड्स ही नहीं देना चाहते। देखिए यहां पर लिखा हुआ है, अगर आप देखें तो देखिए यहां पर लिखा है कि जॉनसन एंड जॉनसन इतनी बड़ी कंपनी, पेप्सिको और मैकडोनल्ड्स, अब जिनकी रेसिपीज के चैनल हैं उनके कितने चैनल्स के ऊपर मैकडोनल्ड्स की एड्स आती होंगी। अब मैकडोनल्ड्स की एड्स नहीं आएंगी उनके चैनल्स के ऊपर, तो सोच सकते हैं कि कितना रेवेन्यू का इफेक्ट पड़ेगा इसके अकॉर्डिंगली। और पेप्सिको, जिनके कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो इससे रिलेटेड हैं, पेप्सिको की एड्स जिनके ऊपर आती हैं वो भी आनी बंद हो जाएंगी। लॉरियल पेरिस, अब जिनके ब्यूटी के चैनल्स हैं, ब्यूटी का चैनल किसी ने कोई नुस्खे बताने शुरू किया, कुछ बताना शुरू किया, उनके ऊपर, अ, हेड एंड शोल्डर्स की एड आएगी, लॉरियल की एड आएगी, अब लॉरियल की एड आनी बंद हो जाएगी। तो सोचिए कितना बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है यार, मतलब लोग धड़ाधड़ कुछ भी कुछ भी वीडियोस डालते जा रहे हैं जिसके कारण से ये चीज हो रही है। अब ये तो पहले बात थी कि इतने, इतनी कंपनीज जो हैं वो बहुत सी कंपनीज हैं, ये तो जस्ट एक छोटी सी लिस्ट है। अब चार पांच दिनों पहले ही कितनी कंपनीज ने बायकॉट कर दिया। अमेरिका के अंदर एक कंपनी है AT&T, एक कंपनी है वेराइजॉन, टोयोटा के बारे में आपने सुना होगा, ये कंपनीज ने भी बायकॉट कर दिया है कि वो YouTube के ऊपर अपनी एड्स नहीं देंगे। अब रीजन क्या है, रीजन आप ये देख लीजिए, ये सेकंड नंबर पे एक वीडियो देखिए, यहां पर लिखा है कि एक बहुत बड़ा सांप मिला एक गांव में। अब ये वीडियो चल गई है 26, कितना दो सौ छियासठ लाख ऑलमोस्ट, यार कितनी चल गई, 26 मिलियन ये वीडियो चल चुकी है। और ऐसी वीडियो के ऊपर क्या एड्स नहीं आई होंगी? कितनी एड्स आई? तो अब ये कंपनीज कहती हैं कि यार तुम फालतू की वीडियोस के ऊपर एड्स देते जा रहे हो। जो कंपनी कोई रेलेवेंट नहीं, जो कम, जो भी वीडियो है कोई रेलेवेंट नहीं है, उस वीडियो का हमारी कंपनी से कोई लेना देना नहीं है, उनके ऊपर भी एड्स, कोई इसको कहते हैं हेट कंटेंट, हेट कंटेंट के ऊपर एड्स दे रही हैं, Facebook भी दे रही है और गूगल भी दे रही है, YouTube भी। ऐसा नहीं है कि YouTube दे रही है ऐड, YouTube के पास इतने तो एम्प्लॉयज है नहीं। अब हर एक घंटे में 400 घंटे की वीडियोस अपलोड होती हैं, 400 घंटे की वीडियोस को अब YouTube कितने ही एम्प्लॉयज लगा ले कि वो चेक करेगा कि कौन सी वीडियो सही है कौन सी वीडियो गलत है। तो उनके फिल्टर्स जो हैं, उनके फिल्टर्स इतने वो नहीं है कहें कि वो पता लगा लें कि कौन सी वीडियो सही है कौन सी वीडियो गलत है। तो ये जो कंपनीज हैं ये चाहती हैं कि ये जो हेट कंटेंट है, जो गलत कंटेंट अपलोड हो रहा है YouTube के ऊपर, उसको हटाओ, उसके ऊपर फिल्टर लगाओ, चाहे हमारी एड्स ऐसी वीडियोस के ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो प्लीज दोस्तों, जो लोग ऐसे कंटेंट बनाते हैं वो मत बनाइए, क्योंकि उससे ना तो आपको ऐड का रेवेन्यू मिलेगा, क्योंकि एड्स ही नहीं होंगी तो रेवेन्यू कहां मिलेगा। और इससे जो कंटेंट अच्छा बनाते हैं, जो कुछ बढ़िया बनाते हैं, उनका भी नुकसान हो जाएगा, उनका भी कुछ नहीं होगा। और मैं आपको ये दिखा दूं कि आप जियो चला, जियो जियो जियो, सभी के जिसके चैनल देखो जियो की वीडियो। अब मैं आपको कुछ चैनल्स दिखाता हूं जो बिल्कुल ही हटके होंगे। अब एक ये चैनल देखिए, इसके 2 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। अब आप भी सब्सक्राइबर्स चाहते हैं तो ये देखिए, ये चैनल जस्ट एक फ्लावर्स का चैनल है। इन्होंने इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ्लावर्स बनाने सिखाए और इनके 2 लाख सब्सक्राइबर्स हैं। क्या इनका रेवेन्यू नहीं होगा? इनका भी तो रेवेन्यू है। और ये एक तरह से ब्रांड बनाने वाली बात है, एक अच्छी इमेज बनाने वाली बात है। और एक ये चैनल देख लीजिए, ये चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं 30 लाख, 30 लाख सब्सक्राइबर्स क्यूट पॉलिश, जिसमें ये नेल्स के बारे में बताते हैं। तो ये एक अलग से एक टॉपिक है जिसके ऊपर ये अच्छी तरह से काम करते हैं। जो चीज मैं आपको हमेशा कहता हूं कि ब्रांड बनाओ, तो ये ब्रांड बनाने की कोशिश करते हैं ताकि देखिए 30 लाख सब्सक्राइबर्स, अब लोगों को पता है कि क्यूट पॉलिश के अंदर क्या देखने को मिलेगा। ये एक चैनल है 5 मिनट क्राफ्ट्स, 18.7, वो ऑलमोस्ट 19 लाख सब्सक्राइबर्स हैं इनके। और तो इनके अंदर भी कौन सा, इन्होंने क्या जियो डाल दिया इसके अंदर कि हाँ आप जियो के अंदर देखो कि जियो क्या चल रहा है, जियो का नया ऑफर आ गया, तो ये सांप के बारे में बता दिया। तो ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर। अगर आप देखेंगे तो इन्होंने अपने जो हैक्स हैं, लाइफ हैक्स, कुछ ऐसा कुछ ट्रिक्स हो गई या पांच मिनट में क्या बनेगा, ये चीजें बताई हैं। तो ये एक एक अच्छा एक तरीका है कि आप कोई अच्छी कैटेगरी को चूज करो और उसके ऊपर वीडियोस बनाओ, ना कि ऐसे ही वायरल होने के लिए जस्ट वीडियोस बनाते जाएं। अब वायरल होने के लिए वीडियोस बनाएंगे तो उससे क्या होगा, अब देखिए हमें तो लगता है कि शायद यार चलो हमें पैसा बन रहा है, लेकिन बैक एंड में देखिए बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो YouTube को छोड़ रही हैं, तो YouTube का तो बिजनेस एक तरह से खत्म होता जा रहा है। अब ये ये चीज चल चल तो काफी टाइम से रही थी, एक डेढ़ महीने से दो महीने से ये चीज चल रही है, लेकिन अभी थोड़े दिनों पहले तो कितनी और कंपनीज ने बाइकआउट कर दिया। इवन ऑस्ट्रेलिया की जो गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, जैसे कि एक हेल्थ की उनका ऑस्ट्रेलियन एजेंसी है और एक फाइनेंस की, सॉरी डिफेंस की है, उन्होंने भी बाइकआउट कर दिया कि हम YouTube के ऊपर एड्स नहीं देंगे। देखिए कितना बड़ा लॉस हो रहा है YouTube को, जो just because of the creators. हाँ ठीक है, क्रिएटर्स के कारण ही YouTube को बेनिफिट है, लेकिन लॉस भी हम ही दे रहे हैं। तो हमें ऐसा कंटेंट नहीं बनाना चाहिए जो कि YouTube के ऊपर हर एक बंदे को नुकसान दे, और इवन कि वो आपके लिए भी नुकसानदेह है। और जो एक सबसे बड़ी आप समझ लीजिए कि आपके लिए अपडेट है, YouTube अपनी पॉलिसीज को रिवाइज करेगा, जो कम्युनिटी गाइडलाइंस की पॉलिसीज हैं उनको स्ट्रिक्ट करेगा। तो इससे आप सोच सकते हैं कि जि, जिनको स्ट्राइक्स आती हैं वो स्ट्राइक्स बढ़ जाएंगी। अब जो स्ट्राइक्स है, जो चैनल टर्मिनेट होते हैं, वो सब चीजें बढ़ेंगी, क्योंकि अब क्या करेगा YouTube, जैसे न्यूज में सुनने के लिए आया है, YouTube ज्यादा बंदे हायर करेगा, ज्यादा बंदे हायर करेगा, मैनुअली बंदे जो है वो वीडियोस को चेक करेंगे कि कौन सी वीडियो सही है, कौन सी वीडियो गलत है। हर वीडियो तो नहीं, लेकिन अब ये फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। अब लोगों को स्ट्राइक्स और चैनल टर्मिनेशन ज्यादा होगा। तो प्लीज कोशिश करें कि एक अच्छा कंटेंट, क्वालिटी कंटेंट YouTube के ऊपर लेकर आएं, ताकि आपका चैनल बंद ना हो। बस मेरी तो यही जस्ट एक सुजेशन है कि हमें अच्छे तरह से काम करना है YouTube के ऊपर, ताकि सभी सेफ रहें और हम भी सेफ रहें। इस तरह से तो फिर स्ट्रिक्टनेस बढ़ती जाएगी और फिर कल को ऐसा टाइम आ जाएगा जब जबकि मुश्किल ही बहुत हो जाएगा YouTube के ऊपर काम करना। तो हमारे लिए मुश्किल ना हो तो बेटर है कि क्वालिटी कंटेंट बनाएं। देखिए जैसे मैंने आपको दो तीन चैनल्स दिखाए कि जो एक अच्छे तरह से ग्रो करते हैं, तो उस तरह से आप भी कोई एक टॉपिक को चूज कीजिए, उसके ऊपर लग जाइए और अपना अच्छा क्वालिटी कंटेंट देते जाइए। देखना फिर कुछ टाइम में छह महीने बीतेंगे, साल बीतेगा और आपका चैनल बहुत अच्छा ग्रो हो जाएगा। तो जस्ट यही एक अपडेट थी जो मैं चाहता था कि आपको बता दूं, क्योंकि मुझे भी खुद को भी टेंशन हो रही थी कि हाँ कि क्या बनेगा, फ्यूचर क्या होगा अगर इतनी कंपनीज छोड़ देंगी, जो मेन मेजर कंपनीज है जिनका मेजर पार्ट है हमारे रेवेन्यू में YouTube के अंदर, वो कंपनीज छोड़ती जा रही हैं, तो बाकी तो कंपनीज का बिल्कुल कम ही रेवेन्यू रह जाएगा। तो इसीलिए प्लीज इस वीडियो को जितना हो सके दोस्तों प्लीज मेरे लिए शेयर कर दीजिए इस वीडियो को दोस्तों तक, अपने व्हाट्सएप में चाहे Facebook के अंदर अगर आप शेयर कर सकते हैं, ताकि आपका भी बेनिफिट हो। आप यूट्यूबर हैं, आप भी समझते हैं कि YouTube हमारे लिए क्या मायने रखता है। बस यही सुजेशन था, और प्लीज आप शेयर कीजिए जितना हो पाए। लाइक चाहे वीडियो को ना भी करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन शेयर जरूर कर दीजिए ताकि सभी का बेनिफिट हो जाए। एक नई वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। खुश रहें, चैनल्स को अच्छी तरह से ग्रो करते रहें। God bless you.